शब्दों में इस पूरे के पूरे जो व्यवस्था है उसको समेटने की कोशिश करूं मैं तो पहला शब्द होगा ईज़ ऑफ लिविंग, दूसरा शब्द है गुड गवर्नेंस और तीसरा है डिजिटल पेमेंट। डिजिटल पेमेंट के जरिए कैसे आप गुड गवर्नेंस को बढ़ावा दे सकते हैं और आगे जाते हुए कैसे आप ईज़ ऑफ लिविंग को बढ़ावा दे सकते हैं, ये इस पूरी प्रक्रिया का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। जो आपने ई रूपी शब्द कहा, आप उसको इमेजिन करिए कि ई, उसमें जो रूपी में आर है वो आपके रुपए का सिंबल है और यूपीआई यानी ये जो रुपी का यूपीआई प्लेटफॉर्म है उसको आप कैसे इलेक्ट्रॉनिकली लोगों तक पहुंचा सकते हैं, इसका एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनने जा रहा है। जैसा कि आपने हमारे दर्शकों को बताया कि इसको डीएफएस यानी financial services, department of financial services, ministry of finance और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साथ में मिलकर के तैयार किया गया है। तो ऐसा लगता है कि ये जो वाउचर्स हैं वो हेल्थ सर्विसेज को पेमेंट करने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। जिस तरह से आपने कहा कि ये पर्सन स्पेसिफिक और पर्पज स्पेसिफिक है, तो आप जानते हैं कि बहुत सारी स्कीम्स हैं हेल्थ मिनिस्ट्री की, जिसमें आयुष्मान भारत से लेकर के प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, आपके वेलनेस सेंटर्स हैं, जो सस्ती दवाएं मिलती हैं आपके अमृत और दूसरे जन औषधि जो केंद्र हैं उन पर अगर आप दवाएं खरीदने के लिए जाते हैं तो उनका इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये बहुत ही आसान तरीके से किसी भी व्यक्ति को एसएमएस के जरिए या फिर क्यूआर कोड के जरिए भेजे जा सकते हैं मोबाइल फ़ोन पे, और इनका डुप्लीकेशन नहीं हो सकता है। तो जो ये पहली समस्या थी कि आपका बेनिफिशरी है कौन, आधार ने और मोबाइल ने उस समस्या को समाप्त कर दिया है।
जी
बहुत ही स्पष्ट तरीके से आप पहचान कर सकते हैं बेनिफिशरी की। अब उस बेनिफिशरी को अनटेंडेड सर्विसेज प्रदान करने के लिए आप तकनीक का इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये एक बड़ी बात है। और यही डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल किया जा रहा है और दुनिया की सबसे सुरक्षित पेमेंट व्यवस्था भारत की है, इसको भारत साबित कर चुका है, पैंडेमिक के दौरान भी साबित कर चुका है। और आप देखें कि 5.25 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का ट्रांजैक्शन किया गया और 54 मिनिस्ट्रीज की जो 350 से ज़्यादा योजनाएं हैं उसमें पैसे डायरेक्ट पहुंचाए गए। तो ये प्रूवन एक तरह से टेक्नोलॉजी है जो लीक प्रूफ है और ट्रांसपेरेंट है, जिसमें किसी भी तरह का डुप्लीकेशन की संभावना नहीं है।
जी।
काफ़ी एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है।
अजय, इसको अगर थोड़ा सा और समझने की कोशिश करूं तो क्या अगर मैं अपने किसी डोमेस्टिक हेल्प को मदद करना चाहता हूं और उसके स्वास्थ्य के मसले पर अगर मुझे कुछ उसको मदद करनी है, तो क्या ये एक तरीका होगा कि मैं उसके लिए वो वाउचर तैयार कर दूं और वो पर्टिकुलर जगह पे जाकर उसको रिडीम कर सकता है? क्या इसको ऐसे भी समझ सकते हैं?
तो ये जो सेवा है वो ऐसा लगता है कि शुरुआत में हेल्थ सर्विसेज के लिए इस्तेमाल की जाएगी और उसके बाद में ये एक प्लेटफॉर्म होगा जिसका प्राइवेट प्लेयर्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं आगे जाते हुए। तो अगर जिस तरह से आपने कहा कि आप किसी एक इंटेंडेड व्यक्ति के लिए किसी एक पर्टिकुलर राशि का प्रीपेड वाउचर कार्ड उसको देंगे और उसको आप कहेंगे कि आप जाकर के दवाएं खरीदने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आप हो सकता है आप अपने बच्चे की फ़ीस देने के लिए आप उसका इस्तेमाल करें। आगे जाते हुए जो सब्सिडीज़ दी जाती हैं, मिसाल के तौर पर मान लीजिए किसानों को जो फर्टिलाइजर सब्सिडी दी जाती है, अगर किसानों को डायरेक्टली उनके मोबाइल पे ये वाउचर्स भेजे जाएंगे तो किसी भी तरह की समस्या नहीं रहेगी कि कोई इंटरमीडिएटरी बीच में नहीं रहेगा जो कि उनको धोखा दे पाए। तो एक तरह से जो इंटेंडेड बेनिफिशरी है उस तक आप मोबाइल में एक एसएमएस कोड के ज़रिए सिर्फ आप भेजेंगे और वो जाकर के दुकान पे वो कोड दिखाएगा और उसको वो खाद मिल पाएगी, उसको वो दवाएं मिल पाएंगी, या फिर किसी भी जिस जिस चीज़ के लिए उसको बनाया गया है वो मिल पाएंगी। अच्छा, जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उसके लिए भी ये समस्या नहीं है, क्योंकि पहले उनके पेमेंट्स लटक जाते थे। चूँकि ये प्रीपेड कार्ड है इसलिए उनका पेमेंट बिल्कुल सुरक्षित है। तो उनके लिए बहुत ही अच्छी बात है कि वो सरकार की तरफ से एक SMS के जरिए प्रीपेड कार्ड के रूप में उनके पास पेमेंट आ गया, तो उनको पेमेंट के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जो बेनिफिशरी है उसको बिना किसी इंटरमीडिएरी के केवल मोबाइल फ़ोन के जरिए एक SMS दिखाना है या फिर अपने स्मार्ट मोबाइल फ़ोन पर QR code दिखाना है, उनको वो सर्विसेज मिल जाएंगी। जो सरकारी एजेंसी या फिर प्राइवेट कंपनी या फिर एक व्यक्ति के तौर पर जिस तरह आप कह रहे हैं, आप स्पेसिफिक चीज़ के लिए आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा एक तरह से कदम है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कैसे आप एक इकोसिस्टम तैयार करते हैं।
जी
तो जिस तरह से हमने जैम ट्रिनिटी का एक बड़ा इकोसिस्टम तैयार किया था, अब उसके ऊपर ये एक नया लेयर बिल्डअप किया जा रहा है जिसमें आप सर्विसेज को लीक प्रूफ तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से बेनिफिशरीज को, इंटेंडेड बेनिफिशरीज को ई यानी इलेक्ट्रॉनिक फाइनेंसिंग करते हैं। इसमें कैश की लेन देन की व्यवस्था नहीं है, इसमें किसी तरह का डुप्लीकेसी नहीं है और जो आप चाहते हैं कि लाभ जहां तक पहुंचे वहां तक पहुंचेगा।
अजय, एक चीज़ इसमें यह भी है कि जिनको लाभ देना चाह रहे हैं कि उनके लिए शायद ये बहुत ज़रूरी नहीं होगा कि उन पे स्मार्टफोन हो ही, क्योंकि अगर वो SMS के, अजय मैं रुकूंगा, अभी इस कार्यक्रम की शुरुआत होने जा रही है, आपको सीधे ले चलते हैं इस कार्यक्रम की ओर जहां प्रधानमंत्री इस ई-रुपी को जारी करने जा रहे हैं।
नमस्कार। भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी एवं गणमान्य अतिथिगण, वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से जुड़े सभी दर्शकगण, आप सभी का माननीय प्रधानमंत्री द्वारा ई-रुपी के इस लॉन्च कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। आज का दिन बहुत ही ऐतिहासिक है। हमारे साथ इस समय हजारों अस्पताल तथा देश दुनिया से कई हजार लोग जुड़ चुके हैं। सोशल मीडिया सहित सभी प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से इस कार्यक्रम से जुड़े लोगों का हम स्वागत करते हैं। ये एक अत्यंत विशेष घड़ी है जब हमारे बीच में माननीय प्रधानमंत्री जी उपस्थित हैं। ई-रुपी के लोकार्पण के इस कार्यक्रम में हम उनका तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करते हैं। अब हमारा विनम्र निवेदन है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्री राम सेवक शर्मा जी माननीय प्रधानमंत्री जी तथा अन्य अतिथियों का स्वागत करते हुए आज के समारोह के बारे में चंद शब्द कहें। श्री राम सेवक शर्मा जी।
भारत के माननीय प्रधानमंत्री महोदय, राज्यों के महामहिम राज्यपालगण, माननीय वित्त मंत्री महोदया, माननीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और रसायन एवं उर्वरक मंत्री महोदय, माननीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री, माननीय खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री, माननीय राज्य मंत्रीगण, केंद्र शासित प्रदेशों के माननीय उपराज्यपालगण, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के माननीय गवर्नर साहब और अन्य अधिकारीगण, भारत सरकार के सचिवगण, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य सचिवगण, NPCI के अधिकारीगण, बैंकों के CMD, CEO एवं अन्य अधिकारीगण, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से जुड़े एवं अन्य अस्पताल प्रशासक और चिकित्सक, भारत एवं राज्य सरकार के अन्य अधिकारीगण, देवियों और सज्जनों, मैं ई-रुपी के अनावरण के इस अवसर पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मैं हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का तहे दिल से स्वागत करता हूं, जो इस पहल के पीछे की प्रेरणा रहे हैं और जिन्होंने ई-रुपी को लॉन्च करने के लिए कृपापूर्वक अपनी सहमति व्यक्त की है। ये हम सबके लिए सौभाग्य की बात है। ये ऐतिहासिक माइलस्टोन अगस्त 2014 में शुरू हुई डिजिटल इंडिया यात्रा का एक महत्वपूर्ण पड़ाव है। उस समय हमारे प्रधानमंत्री के गतिशील नेतृत्व में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डिजिटल इंडिया को मंजूरी दी थी। डिजिटल इंडिया माननीय प्रधानमंत्री के सबसे पसंदीदा कार्यक्रमों में से एक है। इस कार्यक्रम की व्यापक दृष्टि भारत को डिजिटली एम्पावर्ड सोसाइटी और नॉलेज इकोनॉमी में ट्रांसफॉर्म करना है। इसके मुख्य आयामों में digital infrastructure as a utility to citizens, software and services on demand और डिजिटल एम्पावरमेंट ऑफ सिटीजन्स शामिल है। टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में हमारे देश ने सभी मापदंडों पर ऊंची छलांग लगाई है। आंकड़े उसके गवाह हैं। आज देश में 129 करोड़ लोगों के पास आधार है। हमारे पास 120 करोड़ मोबाइल कनेक्शन और 78 करोड़ इंटरनेट यूजर्स हैं। जैम, JAM Trinity, Jan Dhan, आधार और मोबाइल ने financial inclusion, direct benefit transfer और पेमेंट सिस्टम्स को ट्रांसफॉर्म कर दिया है। आज हमारे देश में 80% से अधिक वयस्कों के पास बैंक खाते हैं, जबकि यही आंकड़ा 2014 में मात्र 53% था। हमने जनधन के तहत 42 करोड़ अकाउंट्स खोले हैं। यह एक ऐसा आंकड़ा है जिसकी बराबरी कई विकसित देश भी नहीं कर पाते। हम LPG subsidy से लेकर करोड़ों किसानों को हजारों करोड़ रुपए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से ट्रांसफर करते हैं। अब तक कुल 17 लाख करोड़ रुपए की राशि DBT के माध्यम से हस्तांतरित हुई है। इस कठिन समय में DBT हमारे देश के लिए वरदान रहा है। यूनाइटेड Unified payment system में वास्तव में डिजिटल भुगतान के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव किया है। यूपीआई भीम को हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा दिसंबर 2016 में लॉन्च किया गया था। अपने अस्तित्व के केवल 4.5 वर्षों से भी कम समय में इसने उन सभी डेबिट और क्रेडिट कार्डों को पीछे छोड़ दिया है जो पिछले 40 वर्षों से अस्तित्व में थे। हम यूपीआई पर हर महीने लगभग 300 करोड़ ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जिनका औसत अमाउंट 6 लाख करोड़ रुपए के आसपास है। ये मुफ्त, इंस्टेंटेनियस, इंटरऑपरेबल, रोबस्ट और रिलायबल है। हमारे देश में किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म के लिए 3 सी जरूरी है। पहला सी कॉस्ट, लागत, ये कम होनी चाहिए, मुफ्त हो तो और भी अच्छा। कन्वीनियंस, सुविधा और कॉन्फिडेंस, विश्वास। यूपीआई इन तीनों पैमानों पर खरा उतरता है। आज भारत में मनी ट्रांसफर एक फोन कॉल करने जितना आसान हो गया है। हमने अपने जन सामान्य की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए कई डिजिटल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज विकसित किए हैं, जिनमें मुख्य हैं authentication, electronic KYC, e sign, digital locker और डिजिटल कंसेंट। ये सभी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स हैं। इनका उपयोग भी व्यापक रूप से हो रहा है। अब तक 5600 करोड़ बार आधार का ऑथेंटिकेशन हो चुका है और इसका इस्तेमाल लोग राशन लेने में कर रहे हैं। आज हमारे पास डिजिटल लॉकर पर 430 करोड़ दस्तावेज हैं, जिनमें विभिन्न संस्थानों की डिग्रियां, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट शामिल हैं। हाल ही में भारत के डिजिटल प्रोडक्ट्स की सूची में टीकाकरण का प्लेटफॉर्म कोविन भी जुड़ गया है। इसे भारत ने बनाया है और सिर्फ 6 महीनों में 45 करोड़ से अधिक लोगों ने इसे इस्तेमाल किया है। हमारे टीकाकरण अभियान, जो विश्व का सबसे बड़ा अभियान है, को जनकेंद्रित, पारदर्शी और व्यवस्थित तरीके से संचालित करने में कोविन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। दुनिया में कोई भी प्लेटफॉर्म, चाहे वो सरकारी हो या निजी, इतनी तेजी से इतना बड़ा नहीं हुआ। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की इच्छा के अनुसार ये प्लेटफॉर्म अब दुनिया के कई देशों को ओपन सोर्स गिफ्ट के रूप में प्रदान किया जा रहा है। दिलचस्प बात यह है कि इनमें से प्रत्येक पहल को पिछले 7 वर्षों में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने व्यक्तिगत रूप से मार्गदर्शित किया है। भारत की डिजिटल उड़ान आज सभी के सामने है। प्रधानमंत्री जी का पेपरलेस, प्रेजेंसलेस और कैशलेस गवर्नेंस का विजन आज हकीकत बनता जा रहा है। Minimum government and maximum governance के प्रधानमंत्री जी के निर्देश को प्राप्त करने के लिए टेक्नोलॉजी का भरपूर लाभ हम लोग उठा रहे हैं। ई-रुपी का लॉन्च आज उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि 5 साल पहले भीम यूपीआई का लॉन्च था। यह एक पर्सन स्पेसिफिक और पर्पज स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट है जो यूपीआई के आर्किटेक्चर पर आधारित है।
कई बार सरकार किसी उद्देश्य के लिए लाभ हस्तांतरित करती है, लेकिन इस बात पर कोई नियंत्रण नहीं होता कि राशि का उपयोग व्यक्ति द्वारा उसी काम के लिए किया जा रहा है जिसके लिए इसे ट्रांसफर किया गया था। ई रूपी ये सुनिश्चित कर सकेगा। ये रियल टाइम और पेपरलेस है। इसके उपयोग का फलक बहुत ही व्यापक है। अनगिनत क्षेत्रों में इसका उपयोग संभावित है। अभी हम कुछ उपयोगों के बारे में ही सोच सकते हैं। स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा और कृषि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो ई रूपी से लाभान्वित हो सकते हैं। इसका उपयोग राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, जो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है, उसमें भी किया जाएगा। मैं इसकी अनुमति देने के लिए आरबीआई के गवर्नर श्रीमान शक्तिकांत दास जी और समयबद्ध तरीके से इसके कार्यान्वयन में नेतृत्व प्रदान करने के लिए श्री देवाशीष पंडा जी, सचिव वित्तीय सेवा विभाग को धन्यवाद देना चाहता हूं। इस अवसर पर मैं एनपीसीआई टीम और श्री दिलीप आसबे के प्रति धन्यवाद और आभार व्यक्त करना चाहता हूं, जिन्होंने कुछ ही समय में रिकॉर्ड में इसे तैयार किया है। इसके अलावा सभी बैंकों और अन्य संस्थानों को धन्यवाद जो इश्यूअर्स और एक्वायरर के इकोसिस्टम में शामिल हो गए हैं। उन्होंने इतने कम समय में अपना सिस्टम बनाया और परखा है। हम स्वास्थ्य मंत्रालय में इस प्रणाली के पहले उपयोगकर्ता होने के लिए सौभाग्यशाली हैं। माननीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री श्रीमान मनसुख मांडविया जी और स्वास्थ्य सचिव श्री राजेश भूषण जी ने भी इस यात्रा का मार्गदर्शन किया है। उनके प्रति हमारा विशेष आभार। एक बार फिर मैं भारत के माननीय प्रधानमंत्री, महामहिम राज्यपालों, माननीय मंत्रियों और इस अवसर पर उपस्थित सभी बहनों और भाइयों का स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जय हिंद।
धन्यवाद श्री आर.एस. शर्मा जी, हमारे गणमान्य अतिथियों का स्वागत करने के लिए और हमें ई-रूपी के बारे में अवगत कराने के लिए। और अंततः वो क्षण आ ही गया है जिसका हम सबको बेसब्री से इंतजार था। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी अपने कर कमलों से अब ई-रूपी लॉन्च वीडियो का अनावरण कर ई-रूपी को राष्ट्र को समर्पित करेंगे।
भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज विकासोन्मुखी और कल्याणकारी योजनाओं का सीधा और पूरा लाभ लोगों तक पहुंच रहा है। प्रधानमंत्री जी के संकल्प और विकास मंत्र सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास की एक मजबूत ताकत है डिजिटल इंडिया। डिजिटल इंडिया के समाधान और नवाचार लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाने में लगातार योगदान दे रहे हैं। ऐसे कई प्लेटफॉर्म्स आज भारत को डिजिटली सक्षम समाज के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं।
साथियों, मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस के सिद्धांतों पर चलते हुए सरकार और जनता के बीच, सिस्टम और सुविधाओं के बीच, समस्याओं और सर्विस के बीच गैप कम करना इनके बीच की मुश्किलें खत्म करना और जन सामान्य की सुविधा बढ़ाना ये समय की मांग रहा है। और इसलिए डिजिटल इंडिया सामान्य नागरिक को सुविधा और उनके एम्पावरमेंट का एक बहुत सशक्त माध्यम है।
देश के हर वर्ग ने, समाज के हर तबके ने टेक्नोलॉजी आधारित ऐसे कई प्लेटफॉर्म्स को बहुत ही कार्यकुशल, प्रभावी और किफायती तरीके से अपनाया है। डिजिटल इंडिया के इसी संकल्प को आगे बढ़ाती एक नई पहल है ई-रूपी। यह भारत के सबसे सफलतम पेमेंट प्लेटफॉर्म भीम यूपीआई पर आधारित है। ई-रूपी आरबीआई स्वीकृत एक प्रीपेड ई वाउचर है जिसे एनपीसीआई यानी भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने वित्तीय सेवा विभाग और बैंकों के सहयोग से विकसित किया है। ई-रूपी विशिष्ट सेवा के भुगतान के लिए लाभार्थी को जारी किया जाता है। यह एक QR code या SMS string आधारित ई वाउचर है जिसे लाभार्थी के मोबाइल पर भेजा जाता है। इस कोड के माध्यम से सेवा प्रदाता के अकाउंट में डायरेक्ट फंड ट्रांसफर किया जाता है। सरकारी संस्थाएं, कॉरपोरेट या कोई भी सेवा प्रायोजक अपने पार्टनर बैंक की मदद से ई-रूपी वाउचर जनरेट कर सकते हैं। सेवा प्रदाता केंद्र पर लाभार्थी ई-रूपी के माध्यम से भुगतान कर सकते हैं। सेवा प्रदाता केंद्र वाउचर के रूप में मिले QR code या SMS को स्कैन करेंगे। लाभार्थी के वेरिफिकेशन के लिए एक कोड लाभार्थी के मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। वेरिफिकेशन हो जाने पर तुरंत भुगतान होने की पुष्टि हो सकेगी। यह वाउचर कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस है। इसका उपयोग सिर्फ एक बार ही किया जा सकता है। यह पूरी तरह से सुरक्षित और विश्वसनीय है। लाभार्थियों की निजी जानकारी पूरी तरह से गोपनीय होती है। ई-रूपी सुनिश्चित करता है सेवाओं की टारगेटेड और लीक प्रूफ डिलीवरी, वितरण प्रणाली के सरलीकरण के साथ साथ न्यूनतम प्रशासनिक लागत। ई-रूपी सरकारी योजनाओं का लाभ जन सामान्य तक पहुंचाने की दिशा में एक क्रांतिकारी पहल है। ई-रूपी का उपयोग लोक कल्याण हेतु सरकार द्वारा चलाए जा रहे विभिन्न योजना जिसके तहत निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए भुगतान या अनुदान दिया जाता है को सुगमता पूर्वक लागू करने के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग निजी संगठनों या किसी व्यक्ति द्वारा लोगों को किसी विशेष प्रायोजन के तहत लाभ देने हेतु भी किया जा सकता है। इस दिशा में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सहयोग से कॉरपोरेट्स द्वारा निजी कोविड टीकाकरण केंद्र पर टीकाकरण के भुगतान के लिए ई-रूपी के पहले उपयोग का आज शुभारंभ माननीय प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से हो रहा है।
सचमुच ई-रुपी डिजिटल भारत की ओर एक बहुत ही मजबूत कदम है। अब माननीय प्रधानमंत्री जी की अनुमति से ई-रुपी का कोविड-19 वैक्सीनेशन के लिए शुभारंभ करेंगे। आइए हम आपको ले चलते हैं वैक्सीनेशन सेंटर पर। हम जुड़े हैं मुंबई के एक प्राइवेट वैक्सीनेशन सेंटर से, जहां लाभार्थी आज पहली बार इस ई-रुपी वाउचर से कोविड-19 वैक्सीन के लिए भुगतान करेंगे। हमारी पहली लाभार्थी अब वैक्सीनेशन काउंटर पर पहुंच गई हैं और वो हॉस्पिटल के कर्मचारी को अपने मोबाइल में मिले ई-रुपी वाउचर को दिखा रही हैं। अब हम देख रहे हैं कि हॉस्पिटल के कर्मचारी QR code के रूप में मिले ई-रुपी वाउचर को स्कैन कर रहे हैं। स्कैन करते ही लाभार्थी के पास एक वेरिफिकेशन कोड आ जाता है। ये वेरिफिकेशन कोड लाभार्थी हॉस्पिटल के कर्मचारी को बताती हैं।
Done. Thank you.
Verification code enter करते ही ई-रुपी वाउचर रिडीम हो गया है और इस तरह उसके वैक्सीन का भुगतान ई-रुपी के माध्यम से सफल हो जाता है। अब लाभार्थी कोविड-19 वैक्सीन लगवाने जा रही हैं। जैसा कि हम सबने देखा, ई-रुपी के माध्यम से वैक्सीन का भुगतान मात्र कुछ ही मिनट में बिल्कुल कैशलेस, कॉन्टैक्टलेस और सुगमतापूर्वक हुआ। ई-रुपी जैसे एक उत्कृष्ट पहल को देश को समर्पित करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद। ये एक क्रांतिकारी पहल है जिसकी अनगिनत संभावनाएं हैं। अब हम माननीय प्रधानमंत्री जी को उनके संबोधन के लिए आमंत्रित करते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी।
नमस्कार। इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम में देश भर से जुड़े सभी राज्यपाल महोदय, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे साथीगण, रिजर्व बैंक के गवर्नर, राज्यों के मुख्य सचिव, अलग अलग इंडस्ट्री एसोसिएशन से जुड़े साथीगण, स्टार्टअप, फिनटेक की दुनिया से जुड़े मेरे युवा साथी, बैंकों के वरिष्ठ अधिकारीगण और मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज देश डिजिटल गवर्नेंस को एक नया आयाम दे रहा है। ई-रूपी वाउचर देश में डिजिटल ट्रांजैक्शन को, डीबीटी को और प्रभावी बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाला है। इससे टारगेटेड, ट्रांसपेरेंट और लीकेज फ्री डिलीवरी में सभी को बड़ी मदद मिलेगी। 21वीं सदी का भारत आज कैसे आधुनिक टेक्नोलॉजी की मदद से आगे बढ़ रहा है, टेक्नोलॉजी को लोगों के जीवन में जोड़ रहा है, ई-रूपी उसका भी एक प्रतीक है। और मुझे खुशी है कि ये शुरुआत उस समय हो रही है जब देश आजादी के 75 वर्ष पर अमृत महोत्सव मना रहा है और ऐसे समय में देश ने फ्यूचरिस्टिक रिफॉर्म का एक और अहम कदम बढ़ाया है। साथियों, सरकार ही नहीं, अगर कोई सामान्य संस्था या संगठन किसी के इलाज में, किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है तो वो कैश के बजाय ई-रूपी दे पाएगा। इससे सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन उसी काम में लगा है जिसके लिए वो राशि दी गई है। अभी शुरुआती चरण में ये योजना देश के हेल्थ सेक्टर से जुड़े बेनिफिट्स पर लागू की जा रही है। मान लीजिए कोई ऑर्गेनाइजेशन सेवा भाव से सरकार, भारत सरकार के द्वारा जो मुफ्त वैक्सीन दी जा रही है उसका लाभ लेना नहीं चाहता है, लेकिन जो प्राइवेट अस्पतालों में जहां कुछ कीमत देकर के वैक्सीन चल रही है उसमें भेजना चाहता है। अगर वो 100 गरीबों को वैक्सीन लगवाने की उसकी इच्छा है तो वो उन 100 गरीबों को ई-रूपी वाउचर दे सकता है। ई-रूपी वाउचर ये सुनिश्चित करेगा कि उसका इस्तेमाल वैक्सीन लगवाने में ही हो, किसी और काम में नहीं। समय के साथ इसमें और भी चीजें जुड़ती चली जाएगी। जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है, कोई टीबी के मरीज को सही दवाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है, या फिर बच्चों को, गर्भवती महिलाओं को भोजन और पर्यावरण से जुड़ी दूसरी सुविधाएं पहुंचाना चाहता है, तो ई-रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा। यानी ई-रूपी एक तरह से पर्सन के साथ साथ पर्पज स्पेसिफिक भी है। जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है वो उसी के लिए प्रयोग होगा, ये ई-रूपी सुनिश्चित करने वाला है। कोई अब अगर चाहेगा कि वो वृद्धाश्रम में 20 नए बेड लगवाना चाहता है तो ई-रूपी वाउचर उसकी मदद करेगा। कोई किसी क्षेत्र में 50 गरीबों के लिए भोजन की व्यवस्था करना चाहता है तो ई-रूपी वाउचर उसकी मदद करेगा। अगर कोई गौशाला में चारे की व्यवस्था करना चाहता है तो ई-रूपी वाउचर उसकी भी मदद करेगा। इसे अगर राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में देखें तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है तो ई-रूपी ये सुनिश्चित करेगा कि किताबें ही खरीदी जाएं। अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है तो उससे यूनिफॉर्म ही खरीदी जाए। अगर सब्सिडाइज खाद के लिए मदद की है तो वो खाद खरीदने के लिए ही काम आए। गर्भवती महिलाओं के लिए दिए गए कैश से सिर्फ पोषक आहार ही खरीदा जा सके। यानी पैसा देने के बाद हम उसका जो इस्तेमाल चाहते हैं, ई-रूपी वाउचर उसे सिद्ध करेगा। साथियों, पहले हमारे देश में कुछ लोग चाहते थे कि टेक्नोलॉजी, और वो कहते भी थे कि टेक्नोलॉजी तो केवल अमीरों की चीज है, भारत तो गरीब देश है, इसलिए भारत के लिए टेक्नोलॉजी का क्या काम। जब हमारी सरकार टेक्नोलॉजी को मिशन बनाने की बात करती थी तो बहुत से राजनेता, कुछ खास किस्म के एक्सपर्ट्स उस पर सवाल खड़ा करते थे। लेकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है। आज देश की सोच अलग है, नई है। आज हम टेक्नोलॉजी को गरीबों की मदद के, उनकी प्रगति के एक टूल के रूप में देख रहे हैं। आज दुनिया देख रही है कैसे भारत में टेक्नोलॉजी पारदर्शिता और ईमानदारी ला रही है, कैसे टेक्नोलॉजी नए अवसरों को पैदा करने में, उन्हें गरीबों को सुलभ बनाने का काम कर रही है और कैसे टेक्नोलॉजी सरकार और लाल फीताशाही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है। आप आज के ही यूनिक प्रोडक्ट को देखिए। आज हम यहां तक इसलिए पहुंचे हैं क्योंकि देश ने जनधन खातों को खोलने, उन्हें मोबाइल और आधार से जोड़ने और जैम जैसी व्यवस्था के लिए वर्षों मेहनत की है। जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे, लेकिन इसकी अहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा, जब दुनिया के बड़े बड़े देश परेशान थे कि लॉकडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें, लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्था तैयार थी। दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट ऑफिस और बैंक खुलवा रहे थे, तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था। भारत में अब तक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए करीब 17.5 लाख करोड़ रुपए सीधे लाभार्थियों के खाते में भेजे जा चुके हैं। आज केंद्र सरकार 300 से ज्यादा योजनाओं का लाभ डीबीटी के माध्यम से, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से लोगों तक पहुंचा रही है। लगभग 90 करोड़ देशवासियों को इसके तहत किसी न किसी रूप में लाभ हो रहा है। राशन हो, एलपीजी गैस हो, इलाज हो, स्कॉलरशिप हो, पेंशन हो, मजदूरी हो, घर बनाने के लिए मदद हो, ऐसे अनेक लाभ डीबीटी से मिल रहे हैं। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत 1,35,000 करोड़ रुपए सीधे किसानों के बैंक अकाउंट में पहुंचाए गए हैं। इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई है उसका लगभग 85,000 करोड़ रुपए सीधा किसानों के बैंक खाते में ही ट्रांसफर किया गया है। इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाभ ये हुआ है कि देश के करीब करीब 1.75 लाख करोड़ रुपए से अधिक गलत हाथों में जाने से बचे हैं। साथियों, भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि टेक्नोलॉजी को एडप्ट करने में, उससे जुड़ने में वो किसी से भी पीछे नहीं है। इनोवेशंस की बात हो, सर्विस डिलीवरी में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल हो, भारत दुनिया के बड़े देशों के साथ मिलकर ग्लोबल लीडरशिप देने की क्षमता रखता है। पिछले 7 सालों में भारत ने अपनी प्रगति को जो गति दी है उसमें टेक्नोलॉजी के सही इस्तेमाल की बड़ी भूमिका है। आप सोचिए, क्या 8-10 साल पहले किसी ने कल्पना की थी कि टोल बूथ पर करोड़ों गाड़ियां बिना किसी फिजिकल ट्रांजैक्शन के लेन देन से निकलेगी? आज के फास्टैग से ये संभव हुआ है। क्या 8-10 साल पहले किसी ने सोचा था कि दूर सुदूर गांव में बैठा कोई हस्तशिल्पी अपने प्रोडक्ट दिल्ली के किसी सरकारी दफ्तर में सीधे बेच पाएगा? आज जेम यानी government e market place portal से ये मुमकिन है। क्या 8-10 साल पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स, डॉक्यूमेंट्स हर समय डिजिटली हमारी जेब में होंगे और हर जगह एक क्लिक पर इस्तेमाल हो पाएंगे। आज ये डिजी लॉकर से मुमकिन है। क्या 8-10 साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में एमएसएमई सेक्टर के उद्यमियों को सिर्फ 59 मिनट में लोन अप्रूव हो पाएगा? आज भारत में ये भी मुमकिन है। और इसी तरह 8-10 साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डिजिटल वाउचर भेजेंगे और काम हो जाएगा? आज ये भी ई-रूपी के जरिए मुमकिन हो चुका है। मैं ऐसे कितने ही उदाहरण आपको गिना सकता हूं। इस महामारी के दौरान भी देश ने तकनीक की ताकत को महसूस किया है। आरोग्य सेतु ऐप का उदाहरण भी हमारे सामने है। आज ये ऐप सबसे ज्यादा डाउनलोडेड ऐप में से एक है। इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वैक्सीनेशन प्रोग्राम में, वैक्सीनेशन सेंटर के चयन में, रजिस्ट्रेशन में, वैक्सीन सर्टिफिकेट प्राप्त करने में देशवासियों की बड़ी मदद कर रहा है। पुरानी व्यवस्था चल रही होती तो वैक्सीनेशन लगवाने के बाद सर्टिफिकेट के लिए दौड़ना पड़ता रहा होता हुआ। दुनिया के कई बड़े देशों में भी आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटल सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं। इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टम दुनिया के कई देशों को आकर्षित कर रहा है। भारत इसे दुनिया के साथ साझा भी कर रहा है। साथियों, मुझे याद है कि 4 साल पहले जब भीम ऐप लॉन्च किया गया था, तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकांश बिजनेस ट्रांजैक्शन नोट और सिक्कों के बजाय डिजिटली होंगे। तब मैंने ये भी कहा था कि इस बदलाव से सबसे अधिक गरीबों, वंचितों, छोटे व्यापारियों, किसानों, आदिवासियों का सशक्तिकरण होगा, वो एम्पावर होंगे।
आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं। हर महीने यूपीआई ट्रांजैक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। जुलाई महीने में 300 करोड़ से अधिक ट्रांजैक्शन यूपीआई से हुए हैं, जिसमें 6 लाख करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है। आज चाय, जूस और फल सब्जी का ठेला लगाने वाले भी इसका उपयोग कर रहे हैं। वहीं भारत का रुपे कार्ड भी देश का गौरव बढ़ा रहा है। सिंगापुर, भूटान में भी इसे लॉन्च किया जा चुका है। आज देश में 66 करोड़ रुपए कार्ड हैं और देश में हजारों करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन रुपे कार्ड से भी हो रहा है। इस कार्ड ने गरीब को भी सशक्त किया है। उसे इस भावना से भरा है कि वो भी अपने पास डेबिट कार्ड रख सकता है, उसका इस्तेमाल कर सकता है। साथियों, टेक्नोलॉजी कैसे गरीबों को सशक्त करती है, इसका एक और उदाहरण है पीएम स्वनिधि योजना। हमारे देश में तो रेहड़ी पटरी वाले, ठेला चलाने वाले भाई बहन हैं, उनके फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया था। अपना काम आगे बढ़ाने के लिए उन्हें बैंक से मदद मिलना असंभव था। जब डिजिटल ट्रांजैक्शन की कोई हिस्ट्री ही ना हो, कोई डॉक्यूमेंट ना हो, तो बैंक से लोन लेने के लिए हमारे रेहड़ी पटरी वाले साथी पहला कदम भी नहीं बढ़ा पाते थे। इसी को समझते हुए हमारी सरकार ने पीएम स्वनिधि योजना की शुरुआत की। आज देश के छोटे बड़े शहरों में 23 लाख से अधिक रेहड़ी पटरी और ठेले वालों को इस योजना के तहत मदद दी गई है। इसी कोरोना काल में करीब करीब 2300 करोड़ रुपए उन्हें दिए गए हैं। ये गरीब साथी अब डिजिटल ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और अपना लोन चुका रहे हैं। यानी अब उनके लेन देन की एक डिजिटल हिस्ट्री बन रही है। पीएम स्वनिधि में ये व्यवस्था की गई है कि 10,000 रुपये का पहला लोन चुकाने पर 20,000 का दूसरा लोन और दूसरा लोन चुकाने पर 50,000 का तीसरा लोन रेहड़ी पटरी वाले साथियों को दिया जाएगा।
आपको जानकर खुशी होगी कि आज सैकड़ों रेहड़ी पटरी और ठेले वाले भाई बहन अब तीसरा लोन प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, देश में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर और डिजिटल ट्रांजैक्शन के लिए जो काम पिछले 6-7 वर्षों में हुआ है, उसका लोहा आज दुनिया भी मान रही है। विशेषकर भारत में फिनटेक का बहुत बड़ा आधार तैयार हुआ है। ऐसा आधार तो बड़े बड़े देशों में भी नहीं है। देशवासियों का पॉजिटिव माइंडसेट, फिनटेक सॉल्यूशन को एडॉप्ट करने की उनकी क्षमता भी असीम है। इसलिए ये आज भारत के युवाओं, भारत के स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए भी बेहतरीन मौका है। भारत के स्टार्टअप्स के लिए फिनटेक में अनेकों संभावनाएं हैं। साथियों, मुझे विश्वास है कि ई-रूपी वाउचर भी सफलता के नए अध्याय लिखेगा। इसमें हमारे बैंकों और हमारे पेमेंट गेटवे का बहुत बड़ा रोल है। हमारे सैकड़ों प्राइवेट अस्पतालों, कॉरपोरेट्स, उद्योग जगत, एनजीओज और दूसरे संस्थानों ने भी इसको लेकर बहुत रुचि दिखाई है। मेरा राज्य सरकारों से भी आग्रह है कि अपनी योजनाओं का सटीक और संपूर्ण लाभ सुनिश्चित करने के लिए ई-रूपी का अधिक से अधिक उपयोग करें। मुझे विश्वास है कि हम सभी की ऐसी ही सार्थक साझेदारी एक ईमानदार और पारदर्शी व्यवस्था के निर्माण को और गति देगी। एक बार फिर सभी देशवासियों को इस बड़े रिफॉर्म के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।
तो आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे थे उस कार्यक्रम के जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ई रूपी का लॉन्च कर रहे थे। पर्सन और पर्पस स्पेसिफिक इस डिजिटल पेमेंट माध्यम का बहुत बड़ा लाभ होने वाला है।
फ्यूचरिस्टिक एक तरीके से रिफॉर्म के तौर पर प्रधानमंत्री ने इसको सामने रखा और शुरुआती दौर में ये हेल्थ सर्विसेज से जुड़ी हुई एक प्रकार से योजना होगी जिसका लाभ तमाम लोग उठा सकते हैं, किस तरीके से इसमें आगे बढ़ा जा सकता है। और प्रधानमंत्री ने इस मौके पर जब अपनी बात रखी तो उन्होंने कहा कि कैसे डिजिटल भारत एक नए भारत के रूप में काम करता दिखाई पड़ रहा है। बीते कुछ वर्षों में डिजिटल प्लेटफॉर्म की वजह से, तकनीक का इस्तेमाल की वजह से कैसे देश में बड़े बड़े रिफॉर्म्स आए हैं। लगभग 1.75 लाख करोड़ रुपए की बचत की गई है। बहुत बड़ी संख्या और योजनाओं में बड़े बड़े जो अकाउंट्स में सीधे पैसे भेजे जा रहे हैं डीबीटी के माध्यम से, और देश के लगभग 90 करोड़ लोगों को सीधे डीबीटी के माध्यम से किसी ना किसी तरीके से लाभ दिया जा रहा है। कोशिश यही है कि किस प्रकार से जो साइफन हुआ करता था, लीकेज हुआ करता था, भ्रष्टाचार हुआ करता था, उस व्यवस्था को हटाकर एक